Hi guys, this is Sunny, आप देख रहे हैं आपका चैनल mishraji engineering classes. दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए प्रैक्टिस सेट, जिसको लास्ट तक देखिएगा। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ इस बेल आइकन पर क्लिक करें जिससे जो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आऊँ आप तक पहुँच जाए। दोस्तों जैसा आप लोगों को पता है कि मैं बहुत दिनों से वीडियोज़ अपलोड नहीं कर पा रहा था, इसका बहुत बड़ा रीज़न था कि मेरा एमटेक का पेपर चल रहा था और इसी बीच Uppcl tg2 का एडमिट कार्ड आ गया और 24 और 25 को पेपर होने वाला है पेपर होने वाला है। तो दोस्तों मेरा पूरा कोशिश रहेगा कि मैं आपका पूरा हेल्प कर सकूं, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट आपके लेकर आ सकूं। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे और स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को।
का तो पहला क्वेश्चन है, which of the following components of CPU responsible to direct the system to execute instruction. निम्नलिखित में से सीपीयू का कौन सा घटक सिस्टम को सीधे एग्जीक्यूट करने के लिए जिम्मेदार है? तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, चार में से कोई एक सही होगा, जो आपका सही होगा उसको आपको कॉपी पे अपना टिक लगा लेना है, उसके बाद मेरे आंसर पे आना है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन है arithmetic and logic unit means ALU, दूसरा ऑप्शन है कंट्रोल यूनिट, तीसरा है रजिस्टर और चौथा है रैंडम एक्सेस मेमोरी। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। निम्नलिखित में से सीपीयू का कौन सा घटक सिस्टम को सीधे एग्जीक्यूट करने के लिए जिम्मेदार है? तो इसका राइट आंसर क्या है, आप उस पर टिक कर सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है नंबर बी, इसका राइट आंसर है कंट्रोल यूनिट। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। तो क्वेश्चन है सीपीयू का निष्पादन प्रायः किसमें किया जाता है? A GB, B megahertz, C M I P S, D baud rate. ठीक है, तो अपना आंसर चूज कर लीजिए। देन बढ़ते हैं, अगर बात करते हैं कि राइट आंसर इसका क्या होगा, तो इसका राइट आंसर है मेगा हर्ट्ज, नंबर बी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का। बहुत ही इजी क्वेश्चन है कि कंप्यूटर में कौन सा हार्डवेयर है। यहाँ पे जो ऑप्शन आपको चार दिया हुआ है, इनमें से कंप्यूटर में हार्डवेयर पार्ट कौन सा है? Option A C plus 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 means C triple plus, Windows seven, C D ROM, none of above, इसमें से कोई नहीं। तो तीन ऑप्शन आपके यहाँ पे हैं जो कि आपको इसमें से कोई अपना आंसर चूज करना है और लास्ट जो है वो है नॉन ऑफ एबव, इसमें से कोई नहीं। तो अपना आंसर चूज कर लीजिए।
तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा number C, C D ROM, क्योंकि यहाँ पे जो ऑप्शन है आपका नंबर ए और नंबर बी, ये क्या है, दोनों सॉफ्टवेयर हैं। ठीक है, ये हार्डवेयर नहीं है, कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर पार्ट हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं नंबर फोर क्वेश्चन का। तो क्वेश्चन है हार्डवेयर इक्विपमेंट से कंप्यूटर बना होता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ है वो हार्डवेयर इक्विपमेंट के बारे में बात कर रहे हैं जिसे हमारा कंप्यूटर रिलेट करता है। तो ऑप्शन ए है monitor, CPU, keyboard, mouse, software and network. ठीक है, ऑप्शन बी है monitor, CPU, keyboard, mouse, program and network. Number C है monitor, CPU, keyboard, mouse, printer and modem. और नंबर डी है monitor, CPU, keyboard, application and network. तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है उसको चूज करिए और यहाँ पे टिक लगा दीजिए। तो गाइज यहाँ पे फिर से हम क्वेश्चन को रिपीट कर देते हैं कि हार्डवेयर इक्विपमेंट से कंप्यूटर बना है, किस हार्डवेयर इक्विपमेंट से हमारे यहाँ पे कंप्यूटर बना हुआ है, इसको आपको यहाँ पे मेंशन करना है। I think आप लोग इसको चूज कर लिए होंगे, अपना आंसर ले लिए होंगे। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा A, monitor, CPU, keyboard, mouse, software and network से हमारा क्या होता है, कंप्यूटर बनता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव का। कंप्यूटर के संदर्भ में सॉफ्टवेयर का क्या अर्थ है? क्वेश्चन रिपीट करता हूं मैं कि कंप्यूटर के संदर्भ में सॉफ्टवेयर का क्या अर्थ है, क्या मीनिंग है। तो ऑप्शन ए है फ्लॉपी डिस्क है, कंप्यूटर प्रोग्राम है, कंप्यूटर सर्किट है, ह्यूमन ब्रेन है। यहाँ पे चार ऑप्शन आपके सामने हैं, उसको आप आंसर टिक लगा सकते हैं, अपनी कॉपी में उसको नोट कर सकते हैं, तो नोट कर लीजिए। चलिए बढ़ते हैं आगे बात करते हैं, इसका जो राइट आंसर है वो है कंप्यूटर प्रोग्राम। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स का। क्वेश्चन है पहले इलेक्ट्रॉनिक्स डिजिटल कंप्यूटर में क्या था? फिर से क्वेश्चन मैं रिपीट कर रहा हूं कि पहले इलेक्ट्रॉनिक्स डिजिटल कंप्यूटर में क्या था? ऑप्शन ए ट्रांजिस्टर था, वॉल्व था, कोड स्मृति थी और चालक स्मृति थी, मतलब सेमीकंडक्टर मेमोरी था। तो किसका यूज किया गया था पहले डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स कंप्यूटर में? बहुत ही इजी क्वेश्चन, I think आप लोग इसको कर लिए होंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं, इसका जो राइट आंसर है वो है वॉल्व। जो हमारा पहला इलेक्ट्रॉनिक्स डिजिटल कंप्यूटर जो बना था वो यूज किया गया था, उसमें वॉल्व यूज किया गया था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन का। क्वेश्चन नंबर सेवन है इंटीग्रेटेड सर्किट में सर्वप्रथम डैश में प्रयुक्त किए गए थे। इंटीग्रेटेड जो सर्किट थे वो किस जनरेशन में यूज किया गया था, इस क्वेश्चन का ये मतलब है। तो पहला ऑप्शन है थर्ड जनरेशन, दूसरा ऑप्शन है सेकेंड जनरेशन, सी है फोर्थ जनरेशन, डी है फिफ्थ जनरेशन। तो इसका जो राइट आंसर होगा उसको आप चूज कर लीजिए। चलिए बढ़ते हैं, अगर बात करते हैं इसका क्या राइट आंसर होगा, तो इसका जो राइट आंसर है वो नंबर ए होगा। थर्ड जनरेशन में इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज मीन्स आईसी का यूज हुआ था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं question number eight. Question number eight है, कौन सी की बाईं ओर के अक्षर को डिलीट करती है? मीन्स यहाँ पे जो की की बात कर रहे हैं वो बाईं ओर के अक्षर को डिलीट करती है, तो वहाँ पे क्या यूज़ करते हैं भाई कंप्यूटर में, जो वहाँ पे सारे की होते हैं उसमें से क्या यूज करते हैं? पहला इंड, दूसरा बैक स्पेस, तीसरा ईयरफोन्स, डी डिजिटल कैमरा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है आप चूज कर लीजिए। तो गाइज आपको बता दें इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बैक स्पेस। जी हाँ, बैक स्पेस से हम वहाँ के जो वर्ड होते हैं, जो अक्षर होते हैं, हम उसको डिलीट करते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन का। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत में निर्मित प्रथम सुपर कंप्यूटर को क्या नाम दिया गया? फिर के फिर मैं आपको ये क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ कि भारत में निर्मित प्रथम सुपर कंप्यूटर को क्या नाम दिया गया? पहला आकाश, दूसरा परम, तीसरा अर्जुन और चौथा सिद्धार्थ। तो आप अपना आंसर चूज कर लीजिए। चलिए बढ़ते हैं अगर बात करते हैं कि इसका जो राइट आंसर है वो क्या है। तो इसका जो राइट आंसर होगा बी, परम पहला सुपर कंप्यूटर था भारत का। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, मुद्रक प्रिंटर जिसको कहते हैं कि गति मापने की इकाई क्या है। ठीक है, बहुत ही अच्छी क्वेश्चन और आने का पूरा संभावना है आपके एग्जाम में कि प्रिंटर की गति मापने की इकाई क्या है। तो यहाँ पे ऑप्शन है A C P M, B R P M, C P P M. तो इसमें से कौन सा आपका आंसर सही है? तो इसमें आप अपना आंसर चूज कर लीजिए। तो यहाँ पे यदि देखा जाए तो सीपीएम का फुल फॉर्म होता है कॉपी पर मिनट। ठीक है, ये हमारा प्रिंटर से रिलेट कर रहा है। आरपीएम होता है राउंड पर मिनट, ये रिलेट नहीं कर रहा है। और सी क्या है, पेपर प्रिंट पर मिनट, ठीक है, या प्रिंट पेपर पर मिनट। तो इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा इसका D, both A and C दोनों ही इसका राइट आंसर हैं। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का जो है पार्ट टू, सामान्य अध्ययन एवं तार्किक, तार्किक ज्ञान से, रीजनिंग से और जनरल साइंस से यहाँ पे क्वेश्चन आपके सामने आने वाले हैं। तो यहाँ पे बने रहिए हमारे साथ पूरी वीडियो में। यदि आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आने वाले हर एग्जाम की तैयारी यहाँ पे कराने वाले हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन का। तो क्वेश्चन नंबर वन है, प्रश्न चिन्ह की जगह संख्या का चयन करें। ठीक है, यहाँ पे जो ये क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है वहां पे आपके सामने यहाँ पे दिख रहा होगा, ये जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे क्या आएगा, five five six, three two six, five nine five, one zero two five. तो इसको आप कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा आप उसको चूज कर लीजिए। तो इसका राइट आंसर होगा डी। अब कैसे होगा, चलिए उस पर निगाह डालते हैं, उस पर नज़र डालते हैं। देखिए भाई, यहाँ पे जो संख्याओं का जो क्रम दिया हुआ है, ठीक है, कुछ इस तरह से दिया हुआ है। ठीक है, उसको आप देखिए क्या दिया हुआ है, फाइव, तो मीन्स टू का स्क्वायर प्लस वन, ये क्या हो जाएगा फाइव। ठीक है, फिफ्टीन, टू स्क्वायर, फोर का स्क्वायर माइनस वन मीन्स यहाँ पे क्या हो जाएगा सिक्सटीन होगा, माइनस वन करेंगे तो क्या हो जाएगा फिफ्टीन हो जाएगा। ठीक है, फिर वैसे ही एट का स्क्वायर प्लस वन है, फिर सिक्सटीन का स्क्वायर माइनस वन करने पे आ रहा है, फिर थर्टी टू का स्क्वायर आप करेंगे, मतलब यहाँ पे जो संख्या है उसका क्या हो रहा है, डबल हो रहा है। ठीक है, डबल का स्क्वायर हो रहा है, तो यहाँ पे जब स्क्वायर करेंगे तो क्या आ रहा है इसका आंसर वन ज़ीरो टू फाइव इसका आंसर होगा। ठीक है, आई थिंक आप लोगों को समझ में आ गई होगी। तो चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू का। दिए गए विकल्पों में से विलुप्त संख्या चुनिए। ठीक है, यहाँ पे आपको यहाँ पे कुछ ट्रायंगल बने हुए हैं, तीन ट्रायंगल बने हुए हैं और लास्ट वाले में यहाँ पे देखिए एक नंबर गायब है। ठीक है, यहाँ पे इस नंबर को आपको बताना है। बहुत ही ध्यान से क्वेश्चन को देखिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, रिलेट करना है कि कैसे ये आएगा। तो चलिए इसको आप करिए। देन गाइस जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा बी। ठीक है, ट्वेंटी एट कैसे होगा आइए देख लेते हैं उसको। गाइस हर आपको हर ट्रायंगल को यहाँ पे रिलेट करना पड़ेगा, हर त्रिभुज त्रिभुज को आपको ध्यान से देखना पड़ेगा। देखिए वहां पे क्या दिया हुआ है, six into five plus three जब करेंगे तो क्या आ रहा है हमारा, यहाँ पे आ रहा है थर्टी थ्री आ रहा है। फिर नेक्स्ट वाला त्रिभुज देखिए उसमें क्या है, seven into three plus four करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आ रहा है। ठीक है, ट्वेंटी फाइव आ रहा है। जब नेक्स्ट पे बढ़िए तो वहाँ पे क्या है, वहाँ पे आपको नंबर बतानी है, तो वही चीज़ आपको करना क्या है, five into four plus eight कर दीजिए तो वहाँ पे क्या आएगा आंसर ट्वेंटी एट, ये आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का। दिया हुआ है कि स्मिता ने उत्तर की ओर कुछ दूरी तय की, वह बाएं मुड़कर चार किलोमीटर आगे चली। वह अपनी शुरुआती बिंदु से पाँच किलोमीटर मीटर की दूरी पर पहुंच गई है। वह उत्तर की ओर कितनी दूरी चली? अपने स्टार्टिंग से वह उत्तर की ओर कितनी दूरी चली, ये क्वेश्चन का मतलब है। तो गाइस इसको आप सॉल्व करिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, तो इसको सॉल्व करके अपना आंसर निकालिए। तब तक अपना ये वीडियो पुश भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी। अब कैसे होगा इस पे भी नज़र डाल लेते हैं। यहाँ पे एक ग्राफ बना हुआ है, बहुत ही ध्यान से ग्राफ को देखिए किस तरह से यहाँ पे मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, बहुत ही अच्छी तरह से आप इसको ध्यान से देखिएगा, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे देखिए कि क्वेश्चन में है कि स्मिता क्या की भाई, यहाँ से उत्तर की ओर, ठीक है, ये उत्तर की ओर इस तरह से गई तो क्या हो गया चार किलोमीटर, ठीक है। और इस साइड से इधर गई, ठीक, कितना गई भाई चार किलोमीटर। और यहाँ से यहाँ तक की दूरी, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना है भाई पाँच किलोमीटर, ठीक है। तो इसका जो ये है, इस एरिया को पूछ रहा है कि भाई ये एरिया भाई कितना वो चली अपने विरामावस्था से, यहाँ पे जो जीरो है यहाँ से और यहाँ तक का दूरी पूछ रहा है, ठीक है, यहाँ से यहाँ से और यहाँ तक का दूरी पूछ रहा है कि भाई स्मिता कितनी दूर चली, ठीक है। तो इसको निकालने के लिए कुछ नहीं करना है गाइस, आपको पाइथागोरस में प्रमेय लगा देना है। देन आपको करना क्या है कि आपको ओ और ए की दूरी निकालनी है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा भाई, यहाँ पे हो जाएगा बी ओ का स्क्वायर माइनस ए बी का स्क्वायर, ठीक है। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो तीन किलोमीटर आपको वहाँ पे आंसर मिलेगा। चलिए बढ़ते हैं, अगर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर का। निम्नलिखित में से किसे पेनिसिलिन के आविष्कारक के रूप में श्रेय दिया जाता है? पहला ऑप्शन है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, बी है Thomas Edison, Nicholas Otto, Alexander Graham Bell. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। आसियान का सदस्य है, आपके सामने ऑप्शन है Brazil, Great Britain, Canada, Vietnam, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं पार्ट थ्री का, वो है सामान्य हिंदी, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसका पहला क्वेश्चन है वो है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है। तत्सम की बात हो रही है तो आप बहुत ही ध्यान से क्वेश्चन को करिए, आप आई थिंक इसको आप कर ले जाएंगे। तो इसका जो राइट आंसर है आप चूज कर लीजिए। तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा नंबर ए, आंख।
चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू का। इनमें से एक रसा का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन है रत्नगभी, बी है अर्चला, धरित्री, तमिस्त्रा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा क्वेश्चन का राइट आंसर डी होगा, तमिस्रा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का। क्वेश्चन नंबर थ्री है न्यून शब्द का विलोम है। इसका विलोम क्या होगा न्यून शब्द का, ये पूछ रहा है क्वेश्चन में। तो यहाँ पे ऑप्शन है अधिक, नवीन, नवनीत, नगर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर का। कपिस में कौन सा संधि है? कपिस जो यहाँ पे ये वर्ड है इसमें कौन सी संधि है? आपके सामने दीर्घ संधि है, गुण संधि है, वृद्धि संधि है, अयादि संधि है। तो इसमें से आपका क्या आंसर है उसको चूज करिए। और यहाँ पे हम बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं इसके आंसर का। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, दीर्घ संधि। और इस पार्ट का लास्ट क्वेश्चन है कि वीर पुरुष समास है। वीर पुरुष में कौन सा समास है? वो आप, आपके सामने ये ऑप्शन है बहुव्रीहि समास, कर्मधारय समास, अपव्ययी भाव समास और द्वंद्व समास। तो वीर पुरुष का जो राइट आंसर होगा वो होगा ए, बहुव्रीहि समास। ठीक है, तो गाइस हिंदी पार्ट आपके सामने खत्म हो चुका है। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं टेक्निकल पार्ट का, जो कि होने वाला है 150 नंबर का। ठीक है गाइस, कंप्यूटर के बाद आपको ध्यान देना है इसी पार्ट पे, जो कि आपको अच्छा नंबर गेन कराने के लिए फ़ायदा होगा और आप सिलेक्शन कर पाएंगे। ठीक है, तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन का। एक संवाहक 0.2 एम्पियर की एक धारा धारित करता है। यदि एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन है तो 30 सेकेंड में कितने इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होंगे? तो 30 सेकेंड में कितने इलेक्ट्रॉन फ्लो होंगे भाई, आपको इसको कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है three point seven five into ten के power nineteen, three point seven five into ten के power fifteen, one point seven five into ten के पावर फिफ्टीन और डी है one point one six into ten के पावर एटीन। तो गाइस इसको आप कैलकुलेट करिए, अपना ऑप्शन चूज करिए। तो चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए। ठीक है, चलिए देखते हैं कि कैसे होगा, इसको सॉल्व कैसे करेंगे, थोड़ा आइडिया आपको देते हैं। तो गाइस यहाँ पे आपको करना कुछ नहीं है, यहाँ पे दिया है क्या, आई मतलब करंट दिया है 0.2 एम्पियर, इलेक्ट्रॉन क्या है 1.6 point six into ten के पावर नाइनटीन, और कितने से टाइम कितना लग रहा है 30 सेकेंड। तो हम जानते हैं Q equal to क्या होता है एन ई, और यहाँ से हमारा चार्ज क्या हो जाएगा Q equal to I T. तो आप क्या कर देंगे, आई की वैल्यू रख दीजिए, टी की वैल्यू रख दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा भाई, इससे क्या हो जाएगा N equal to Q upon E हो जाएगा, ठीक है। आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका जो राइट आंसर आएगा वो आएगा three point seven five into ten के पावर नाइनटीन, मीन्स जो आपका राइट आंसर होगा वो ए राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। तो क्वेश्चन नंबर टू है, 230 वोल्ट शक्ति लाइन में तीन 60 वाट के बल्ब समांतर में पैरेलल में जुड़े हुए हैं। यदि एक बल्ब जल जाए, मीन्स एक बल्ब यदि खराब हो जाए तो क्या होगा, कौन सी कंडीशन आएगी। यहाँ पे ए है मुख्य लाइन में ज़्यादा धारा होगी, बी है अन्य दो बल्ब प्रकाशित नहीं होंगे, सी है सभी तीन बल्ब प्रकाशित नहीं होंगे, डी है अन्य दो बल्ब प्रकाशित होंगे। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आई थिंक आप कर भी ले गए होंगे। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा नंबर डी, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। तो क्वेश्चन नंबर थ्री है, एक नोड पर पहुंचने वाली धारा का कुल मान तेरह एम्पियर है। एक नोड पर पहुंचने वाली धारा का कुल मान तेरह एम्पियर है। अगर नोड से धारा समान प्रतिरोध वाली दो तारों से डैश होगा, मीन्स हमारा जो करंट है समान प्रतिरोध के साथ जारी है, मीन्स करंट फ्लो हो रही है, तो उसमें क्या इसका आंसर क्या होगा, इसमें धारा का मान क्या होगा। तो गाइस इसका जो राइट आंसर है आप चूज कर लीजिए, ठीक है, उसको सॉल्व करिए। तो इसका जो राइट आंसर है, बढ़ते हैं अगर बात करते हैं, इसका जो राइट आंसर है वो है सी, सिक्स पॉइंट फाइव एम्पियर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर का। क्वेश्चन नंबर फोर है, मृदु सोल्डर का संयोजन होगा। मीन्स जो हमारा मृदु सोल्डर है, सॉफ्ट सोल्डर है, वो कैसे तैयार होता है। पहला है सीसा मतलब lead thirty seven point thirty seven percent, tin sixty three percent का संयोजन होगा, कि सीसा मीन्स लेड फिफ्टी परसेंट टीन फिफ्टी परसेंट होगा, लेड फिफ्टी परसेंट टीन थर्टी परसेंट होगा, लेड फिफ्टी परसेंट टीन थर्टी सेवन परसेंट होगा। तो इसमें आपका क्या राइट आंसर है, इसको चूज कीजिए, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए।
ठीक है, 37% सीसा मतलब लेड का होगा और टीन 63% होगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 का। तो क्वेश्चन नंबर 5 है, किसी प्रेरण कुंडली के किसी प्रेरण कुंडली के चक्करों की संख्या और क्रोड की लंबाई दोनों ही दोगुने कर दिए जाएं, इसको स्वप्रेरण हो जाएगा। ठीक है, फिर से क्वेश्चन को सुनिएगा, किसी प्रेरण कुंडली की चक्करों की संख्या और क्रोड की लंबाई दोनों ही दोगुने कर दिए जाते हैं, इसकी स्वप्रेरण क्या हो जाएगा, इसका जो सेल्फ इंडक्ट इंडक्टेंस है वो क्या होगा। तो यहाँ पे है आधा हो जाएगा, तीन गुना हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा, अप्रभावित रहेगा। ठीक है, तो अपना क्वेश्चन का आंसर चूज कर लीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं आंसर का। तो इसका आंसर होगा नंबर सी, दो गुना होगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 का। क्वेश्चन है 100 वाट 250 वोल्ट के दो बल्ब 250 वोल्ट सप्लाई पर श्रेणी में लगाए गए हैं, प्रत्येक बल्ब पर वोल्टेज क्या होगी। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन है 125 वोल्ट, बी है 250 वोल्ट, सी है 100 वोल्ट, डी है 120 वोल्ट। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आप चूज कीजिए। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा 125 वोल्ट। अब कैसे होगा उसको भी देख लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह से होगा, दोनों क्या है सीरीज में है, ठीक है, एक दूसरे से, और एक 250 वोल्ट की सप्लाई है। ठीक है, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे इसकी वैल्यू निकालनी है कि भाई कितने वोल्ट इसका होगा दोनों के बीच में। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे हो जाएगा R one equal to R two equal to R, total R. तो टोटल आर क्या हो जाएगा, 250 इंटू दो सौ पचास अपन हंड्रेड हो जाएगा। ठीक है, कहाँ से, क्योंकि हो जाएगा आर इक्वल टू होता है वी स्क्वायर अपान पी होता है। तो वी स्क्वायर क्या है भाई, वी यहाँ पे ये है हमारा सप्लाई है 250 इंटू दो सौ पचास अपन कितना पावर कितना है 100 है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो आर आएगा टोटल आर वो आएगा 625 ओम। ठीक है, बढ़िया। आगे तो वोल्टेज डिवाइडर नियम यहाँ पे लगाते हैं। तो वी वन आप कैसे निकालेंगे, तो वी वन इक्वल टू हो जाएगा total V into R one upon R one plus R two हो जाएगा, जैसा आप देख पा रहे हैं। जब इसको आप सॉल्व करते हैं तो आपको कुछ इस तरह से फिनोमिना आपके सामने मिलकर आता है, इस तरह से आपको इक्वेशन निकलता है। जब इसको सॉल्व करते हैं तो जो आपको राइट आंसर है वो आ जाता है 125 वोल्ट के। ठीक है, क्यों? क्योंकि V one equal to V two हो जाएगा। वी वन की वैल्यू कितनी आ रही है? 125 वोल्ट आ रही है। वी टू की कितनी वैल्यू आ रही है? 125 वोल्ट आ रही है। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या है? 125 वोल्ट। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन का। बहुत ही इजी क्वेश्चन। मूविंग आयरन यंत्रों में, मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट में डिस्प्लेशन या जिसको कहते हैं डिफ्लेक्शन टॉर्क के समानुपाती होता है। ठीक है, फिर से क्वेश्चन सुन लीजिए कि मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट में डिफ्लेक्शन टॉर्क मतलब टीडी, ठीक है, किसके प्रोपोर्शनल होता है? तो आपको ये पता होना चाहिए, इसका एक फार्मूला होता है TD is proportional to TC. TC क्या है? ये कंट्रोलिंग टॉर्क होता है। ठीक है, तो यहाँ पे एक रिलेशन भी आता है, वो क्या होता है? T D equal to, भाई डिफ्लेक्शन किसके वजह से होता है? वो होता है करंट की वजह से होता है। टी डी इक्वल टू क्या होता है? आई स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है धारा के वर्ग के, धारा के, धारा के वर्गमूल के, और यहाँ पे क्यूब ऑफ करंट धारा के घन के। तो इसका जो राइट आंसर आप समझ चुके होंगे, इसका राइट आंसर होगा धारा के वर्ग के, means T D is proportional to I square. हम इसको कह सकते हैं कि T D equal to T C होता है। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट का। तो क्वेश्चन है, डीसी मोटर में उपयोगी काम करने के लिए उपलब्ध टार्क को क्या कहा जाता है? ठीक है, आपके पास ऑप्शन है आर्मेचर टॉर्क, ब्रेकिंग टॉर्क और शाफ्ट टॉर्क। तो इसका जो राइट आंसर होगा उसको चूज कर लीजिए। इसका जो राइट आंसर वो है शाफ्ट टॉर्क, सी इसका राइट आंसर है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन का। अल्टरनेटर की आउटपुट को नियत रखने के लिए प्राइम मूवर की घूर्णन गति को समायोजित करना पड़ता है। क्यों, किसके द्वारा समायोजित करते हैं भाई? फ्रीक्वेंसी द्वारा, करंट द्वारा और वोल्टेज द्वारा। तो इसका क्या आंसर है, इसको चूज कर लीजिए। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी, वोल्टेज। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन का। तो क्वेश्चन है, रेफ्रिजरेटर में यूनिवर्सल मोटर का प्रयोग किया जाता है क्योंकि उच्च स्टार्टिंग बलाघूर्ण प्राप्त करने के लिए, मतलब हाई स्टार्टिंग टॉर्क। बी है यह निम्न आ, आ, मतलब लो टॉर्क प्रदान करता है, निम्न बलाघूर्ण प्रदान करता है, या स्थिर गति प्रदान करता है। ठीक है, रेफ्रिजरेटर में यूनिवर्सल मोटर का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा उसको चूज कर लीजिए। तो बढ़ते हैं आगे, बताते हैं आपको आंसर। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए, हाई स्टार्टिंग टॉर्क प्रदान करता है। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो में जल्द से जल्द, क्योंकि हम चाहते हैं कि आपको चार से पाँच सेट करा दिया जाए जो कि चुनिंदा क्वेश्चन होंगे, Guess Pepper होकर समझ के चलिए और बहुत ही आपके लिए लाभकारी होने वाला है। तो बने रहिए हमारे चैनल पे। यदि आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि Uppcl ही नहीं हर टेक्निकल फील्ड के, हर इंजीनियरिंग फील्ड के, आ, तैयारी को यहाँ पे कराया जाएगा। तो आप हमारे साथ जुड़िए। यदि आपकी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तो अपना ख्याल रखिए।